जीन विश्कार और आप देखरें बीटी नुज बिहार, आज खगरिया की बेटी, मधु कुमारी, जो राजा जान की रहने वाली है, पूरे बिहार में टॉप की है, आज हम उनके यहां पहुंचे वे हैं, सबसे पहले मैं उनके पिता जी से बात करना चाहूँगा, कि इस मु पिछला नुबब यह रहा कि हमारी बच्ची जब 2016 में इंटरार्ट टॉपर हुई थी, किर्थी भार थी, तो उसको जिस तरह से मैंने प्रिप्रिशन कराया, सेम टर्म एन कंडिशन इस पर भी मैंने लाग किया, एक ग्यार्मी कलास और बार्मी कलास, दोनों कलास का मैंने को अच्छी तरह से परवा दिया, उसके बाद उसकी सारे सवाल को बनबा दिया, फिर जो है, फिर भी यह सियर का कोशन, दो हजार नौ से लेकर दो हजार बीस तक का, है ने, इसको सॉल्व करा दिया, इससे यह हुआ कि उसको टोटल जानकारी मिल गया कि हमारे परच्चा मे सब्जेक्ट में किस तरह से सवाल आते हैं, और मुझे किस तरह से जवाब देना है, फिर भी हर बोर्ड ने जो मोडल सेट निकाला, उसमें परतेक बिसेव में पांच-पांच सेट था, उस पांच-पांच सेट को मैंने पूरा कंप्लीट करवा दिया, इस तरह से इसको फिप्टी आता था, उसको डबल कर दिये, और फिप्टी कहीं जवाब देना है, तो बच्चे के लिए और आसान हो गया, सवाल दूगना हो गया, और उसका जवाब आधे के देना है, तो इस तरह से सिल्वस और इजी हो गया, और इसको तैयारी जो की थी, उसमें और इसका बेहतर मतलब परिनाम निकलने का मतलब, चांस हो गया, आज जिस तरह से आपकी बच्ची टॉप की है, पुरे बिहार में, क्या नवब कर रहे हैं आज, हम बहुत अच्छा नवब कर रहे हैं, और हम सुलू से, मने कर्म का पक्षभर है, कि अगर हम सही काम करेंगे, सही मेहन चलिए, मन्दू जी, सबसे पहले मेरे चैनल में आपका स्वागत है, थैंक यू, मेरे चैनल में आपका स्वागत है, जी, थैंक यू, क्या लग रहा है आज, जिस तरह से आपने बिहार में टॉप की है, क्या लग रहा है, जी, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत किस तरह साब पढ़ाई किये थे जी मैंने पढ़ाई तो सबसे पहले अपना टेक्स्ट बुक से ही करी जो मैं टेक्स्ट बुक जो मेरे सब्जाक्ट से उसको उसके टेक्स्ट बुक को पहले कंप्लीट किया क्योंकि ऐसा करने से क्योंकि अब एक्जाम में जो है 50% objective आते हैं तो उसको अच्छे से डील करने के लिए आपको अपने टेक्स्ट बुक को अच्छे से पढ़ना ही पड़ेगा सब मैंने पहले वो किया उसके वाद मैंने 2009 से लेके 2020 तक के जो प्रिवेस एर क्वेशन थे उसको साल्व करा उसके बाद भी हार बोर्ट ने जो मॉरास से जार अब बहुत मदद करी कि आपके घर में डोडो बिहार टॉपर आ गया है इससे आप मना कितनी बड़ी खुसी मॉना लग रहा है आपके परिवार में जैसे अब ही आपके पापा भी है मम्मी भी है और जिस तरह से इंटेर में ही पूरे बिहार में आप ही दूनों खगरिया जी लामी टॉप किये हैं तो मुने क्या लग रहा है आपको कि आगे क्या करना है क्या बनना है इसके बिसम कुछ बताएं आप जी मेरी घर में अब दो दो टॉपर हो चुके हैं तो इस सब का सरे तो में ममी पापा को ही जाता है कि उनके आशिरवाद उनके सपोर्ट उनके ग्यादन्स की वजह से यह पॉसिबल हो पाया है और यह बात आगे कुछ करने की तो आगे मैं सिविल सर्विस करना चाहती हूं तो सिविल सर्विस जी यदि आपकी नोकरी होती है तो आप अपने पापा का सेवा किजिए या खगर जीला क्या किजिएगा जी आप जब सिव अब हम आपको इसी परिवार की 2016 की टॉफर से बात करवाने जा रहे हैं पहले तो मेरे चैनल में आपका स्वागत है थांक यू क्या नाम हो आपका मेरा नाम किर्थी भारती है 2016 में जो आप टॉप किये थे और आज आपकी छोटी बहन टॉप की तो क्या लग रहा है आपको जिस तरह से यह तैयारी कर रहे थी हम लोग को पहले ही लग रहा था कि रिजल्ट आएगा अच्छा बट फर्स्ट रेंक आएगा यह हम एक्सपक्त नहीं कर रहे थे क्योंकि ह हम यह सब पहले ही देख चुके हैं तो क्या लग रहा था कि हमसे पढ़ने में कमजूर है नहीं कमजूर नहीं है ठीक है ठीक है पढ़ने में अब हम दोनों टॉपर की मा से पूछना चाहते हैं कि किस तरह से बच्ची के परते ध्यान दिये उनकी मां से हम बात करना चाहते हैं क्या हो आपने बच्ची के जो सिक्षादी है कैसे अब बताई यह हम बच्ची परती थी अपना से तो इस परिवार में तीन बच्ची, तीन बच्ची में दो बिहार टॉपर, चले हम मादूजी से एक सवाल लाष्ट करना चाहेंगे, कि इनके एक छोटी बहन है, क्या भी बिहार में टॉपर करेंगे? वो दरवी 6 में ही है, उसमें बहुत टाइम है, अगर महनत करेगी तो क्यों नहीं हो सकता? आपका महनत उनके परती कितना होगा? मेरा महनत यह होगा कि अगर कहीं उसे प्राउम लब होता है, कुछ टॉपिक समझने में तो मैं उसकी उसमें हाल्प करो, बागी उसको खुद चलना होगा, खुद रास्ता बनाना होगा? आप देख रहे हैं, BT News बिहार